नमस्कार, एस्ट्रोयोगी में आपका स्वागत है। मैं हूं आचार्य आशीष डंगवाल और आज हम बात करेंगे इस वीडियो में dainik rashifal की। दर्शकों, शुरू करने से पहले खास अपील, अभी तक अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक भी करें और अपने मित्रों को शेयर भी करें।
अट्ठाईस दिसंबर राशि मेष ओवरव्यू।
आज आप अपने रास्ते की मुश्किलों को देखकर थोड़ा सा परेशान हो जाएंगे। आप इन परेशानियों से बचने की बहुत कोशिश कर रहे थे, लेकिन परेशानी आ ही गई। अपने गुस्से को काबू में रखते हुए धैर्य और साहस से इन परेशानियों से उबरने की कोशिश करें।
अट्ठाईस दिसंबर राशि मेष रोमांस।
अगर आप अकेले माता या पिता हैं और अपने बच्चों के लिए पार्टनर की खोज में हैं, तो आज सफल हो सकते हैं। यूं तो आप इस मोर्चे पर नाकाम रहे हैं, पर आज अंततः आपको अनुकूल पार्टनर मिल ही जाएगा।
अट्ठाईस दिसंबर राशि मेष करियर।
कार्यक्षेत्र में पिछले कुछ दिनों में जो विकास हुआ है, उसके कारण भविष्य में आपको लाभ ही मिलेगा। जिन लोगों को किसी शुभ समाचार का इंतजार था, आज उन्हें वो खुशखबरी मिल सकती है। विद्यार्थी जिस मेहनत व लगन से पढ़ाई कर रहे हैं, अंत में उन्हें अपनी मेहनत का शुभ परिणाम मिलेगा।
अट्ठाईस दिसंबर राशि मेष फाइनेंस।
आज अपने संवाद में सावधानी रखें, क्योंकि इसमें हुई एक चूक से आपकी तिजोरी पर असर पड़ सकता है। अगर आप उपकरणों की खरीद या ऑर्डर दे रहे हैं तो उसकी मात्रा और उसके मूल्य पर ध्यान से नजर डाल लें, नहीं तो क्या पता ज्यादा पैसे खर्च करने पड़ें। जहां सबका ठीक ठीक ब्यौरा रखने से आप सुरक्षित रहेंगे।
अट्ठाईस दिसंबर राशि मेष हेल्थ।
आज त्वचा संबंधी बीमारियों में आराम होगा, परंतु साथ ही ध्यान भी दें। सूरज से बचकर रहें, ये हानिकारक हो सकता है। खान पान में सावधानी बरतें, वरना आपकी त्वचा को नुकसान पहुंच सकता है।
अट्ठाईस दिसंबर राशि वृष ओवरव्यू।
आपके परिवार का कोई सदस्य अथवा कोई मित्र आपको निराश कर सकता है और आपके सामने कोई परेशानी भी खड़ी कर सकता है। गुस्से में आकर शायद आप उन्हें डांटना चाहें, लेकिन अच्छा होगा कि आप उसे प्यार से ही समझाएं। उनको सजा देने की बजाय प्यार से समझाना ही ठीक होगा, तभी उन्हें अपनी गलती का एहसास होगा।
अट्ठाईस दिसंबर राशि वृष रोमांस।
जिससे आप शादी करना चाहते हैं, आज उसकी ओर से आपको सकारात्मक संकेत मिल सकता है।
आप आज अपना भाग्य आजमा सकते हैं और शादी का प्रस्ताव रख सकते हैं। अगर अनुकूल उत्तर तुरंत नहीं मिलता तो धीरज रखें और उसके लिए कोशिश करते रहें।
अट्ठाईस दिसंबर राशि वृष करियर।
आज आपकी सफलता की कुंजी है कार्यालय में सहकर्मियों के साथ काम करने की सही क्षमता का होना। आज की आपकी सफलता सिर्फ आपकी ही नहीं वरन समूह की है। आपको अपनी प्रेरणादायी योजनाओं से सहकर्मियों का मनोबल बढ़ाना होगा, जिससे आपके लक्ष्यों तक आप पहुंच सकें।
अट्ठाईस दिसंबर राशि वृष फाइनेंस।
कोई बड़ा आर्थिक फैसला लेने से पहले दो बार सोचें। किसी बड़े बुजुर्ग की सलाह बड़े काम की होगी। यदि कोई बड़ी योजना शुरू करने की सोच रहे हैं तो थोड़ा रुक जाइए, सही वक्त आने दें। अपने आर्थिक लक्ष्य को मजबूत करने के लिए आपको सही दिशा अपनाने की जरूरत है। अपना लक्ष्य तय करें और उसे पाने में दिन रात एक कर दें। आपकी सकारात्मक सोच और लगन आपको बड़ी आर्थिक सफलता दिलाएगी, जिसके आप हकदार भी हैं।
अट्ठाईस दिसंबर राशि वृष हेल्थ।
आज आप कुछ व्यस्त रहेंगे, आप खुद को भी समय नहीं दे पाएंगे। आप इसे नजरअंदाज न करें, बल्कि बीस मिनट को ऑफिस में ही टहलें जरूर।
अट्ठाईस दिसंबर राशि मिथुन ओवरव्यू।
अगर आप सोचते हैं कि आप किसी जगह अच्छी तरह से बस गए हैं तो एक बार फिर सोच लें। शायद आज आपको अपना घर बदलने की जरूरत पड़े। आप शायद खुद ही घर बदलना चाहेंगे, लेकिन अगर आपको बिना इच्छा के भी घर बदलना पड़े तो भी निराश ना हो। ये बदलाव आपके लिए शुभ ही रहेगा।
अट्ठाईस दिसंबर राशि मिथुन रोमांस।
दंपति को एक दूसरे से ठहराव व संतुष्टि मिलेगी। इस समय का आनंद उठाएं व शाम को साथी के साथ समय बिताने के लिए बाहर अवश्य जाएं।
अट्ठाईस दिसंबर राशि मिथुन करियर।
यदि आप अंकों के व्यवसाय में हैं तब आज का दिन कई सुखद प्रस्ताव लिए हुए है। अवसरों से भरा और उत्पादक अवसरों से भरा दिन है आज का। आप अपनी कड़ी मेहनत का फल सही परिणामों के रूप में जल्दी ही देख पाएंगे।
अट्ठाईस दिसंबर राशि मिथुन फाइनेंस।
कुछ अतिरिक्त जिम्मेदारी लेकर आप अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत कर सकते हैं। आपको दूर के फायदे को सोचकर चलना होगा, इसलिए दूसरों की प्रेरणा के बगैर खुद ही पहल करके अपने काम को आगे बढ़ाना होगा। अपना व्यावसायिक और आर्थिक लक्ष्य पाने के लिए अपनी रचनात्मक क्षमता काम में लाइए। कोई भी नई व्यावसायिक योजना शुरू करने से पहले उसकी समझदारी से प्लानिंग कर लेना जरूरी है। पैसा कमाने के लिए जरूरी है कि आप हाथ आए मौके को न गंवाएं।
जल्दी और सही निर्णय लेने की क्षमता बढ़ाएं, इससे भविष्य की चुनौतियों से लड़ने में आसानी होगी।
अट्ठाईस दिसंबर, राशि मिथुन, हेल्थ।
आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। आप बीमार पड़ सकते हैं। आप अपने शरीर को अच्छा कर सकते हैं, परंतु आपको सड़क किनारे तैयार होने वाले खाने से बचना होगा। आप ज्यादा पानी, ताजे फल और सब्जियां लें। समयानुसार व्यायाम करें, टहलें। योग भी आपके लिए लाभदायक रहेगा।
अट्ठाईस दिसंबर, राशि कर्क, ओवरव्यू।
आज आप अपने घर की सजावट को एक नया रूप देना चाहेंगे। इससे आपको अपनी जिंदगी में भी नएपन का एहसास होगा। घर में किए गए ये परिवर्तन आपके अंदर के परिवर्तन को ही दर्शाएंगे। एक बात का ध्यान रखें कि आप सजावट के लिए केवल वो ही सामान खरीदें जिसकी आपको जरूरत है। फिजूल खर्ची से बचें।
अट्ठाईस दिसंबर, राशि कर्क, रोमांस।
अपने साथी के साथ आज के दिन आप भरपूर चटकारे लेंगे। रोजाना की तनावपूर्ण दिनचर्या से कुछ समय निकालकर साथ बैठें एवं अपने प्यार को तरोताजा कर लें। आपके शारीरिक संबंध बहुत अच्छे नहीं होंगे, तथापि साथ बैठकर कुछ मनोरंजन अवश्य करें।
अट्ठाईस दिसंबर, राशि कर्क, करियर।
यदि आप विमानन के क्षेत्र में अपना भविष्य बनाना चाहते हैं तो आज का दिन आपके लिए है। आप अपने साक्षात्कार में सफल होकर अपने भविष्य की नई शुरुआत करेंगे। ये आपको अपनी चुनौतियों को सही तरीके से लेने का फल मिल रहा है। इस सफलता से धन, प्रसिद्धि के साथ ही मानसिक शांति मिलेगी।
अट्ठाईस दिसंबर, राशि कर्क, फाइनेंस।
आप अक्सर पैसे का हिसाब किताब रखने में भुलक्कड़ हैं, इसलिए आज आप अपने खर्चे का ठीक हिसाब रखें। ये भी मुमकिन है कि आपने बैंक से रकम निकाली और उसे गैर जरूरी और छोटी छोटी चीजों पर खर्च कर दिया जिसका आपने हिसाब तक नहीं रखा। इसलिए बहुत जरूरी है आज से आप हर छोटे बड़े खर्चे का पूरा पूरा हिसाब किताब रखें।
अट्ठाईस दिसंबर, राशि कर्क, हेल्थ।
आपका स्वास्थ्य तो ठीक रहेगा, परंतु पेट रोग होने की संभावना है। अच्छा खाएं और व्यायाम करें। आप स्वास्थ्य की ज्यादा चिंता न करें, यह तो अस्थायी परेशानी है। आप खान पान का ध्यान रखें।
अट्ठाईस दिसंबर, राशि सिंह, ओवरव्यू।
धैर्य और दृढ़ संकल्प आज आपकी पहचान रहेंगे। आपका नम्र स्वभाव व दृढ़ता आज सबका मन जीत लेंगे। और कुछ नहीं तो आपको एक ऐसा मजबूत इंसान बनाएंगे जो हर परिस्थिति को आसानी से संभाल सके।
अट्ठाईस दिसंबर, राशि सिंह, रोमांस।
आज आप किसी सामाजिक या पारिवारिक समारोह में शामिल होंगे। यहां आपको एक खास व्यक्ति मिल सकता है। कोई परिवार का व्यक्ति इससे आपका परिचय कराएगा। ये स्थान किसी नए व्यक्ति से मिलने के लिए सुरक्षित और अनुकूल रहेगा, क्योंकि वहां आपके परिवार वाले भी होंगे।
अट्ठाईस दिसंबर, राशि सिंह, करियर।
आज ऑफिस में आपको अपने बॉस का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करने में कठिनाई हो सकती है। आप अपनी तरफ से पूरी मेहनत कर रहे हैं, लेकिन उसका परिणाम आपके अनुसार नहीं मिल रहा। लेकिन परेशान ना हो, आने वाले समय में आपको इसका लाभ जरूर मिलेगा। आपकी सबसे बड़ी ताकत आपका लगातार काम करते रहना ही है।
अट्ठाईस दिसंबर, राशि सिंह, फाइनेंस।
आज अपने ऊपर या अपने किसी प्रिय व्यक्ति पर खर्च कीजिए। सिर्फ कार्ड या उपहार पर ही निर्भर ना रहते हुए अपने मूड को भी बदल डालिए। आज उनके लिए सबसे बढ़िया, अच्छी सोच वाली और संवेदनशील ऐसी वस्तु उपहार में खरीदिए और इस खरीदारी के दौरान अपने लिए भी कुछ ना कुछ ले ही लीजिए।
अट्ठाईस दिसंबर, राशि सिंह, हेल्थ।
ज्यादा तनाव में रहने वाले लोगों को सावधान रहने की आवश्यकता है। अगर आप ज्यादा वजह से परेश अगर आप ज्यादा वजन से परेशान हैं तो उसे भी कम करें, क्योंकि यही आपके लिए लाभदायी है। सिर्फ शाकाहारी खाना लें और नियमित व्यायाम करें। आपको लाभ होगा यदि आप साधना को अपने जीवन का नियमित स्थान दें।
अट्ठाईस दिसंबर, राशि कन्या, ओवरव्यू।
आज आप पाएंगे कि विदेशी लोगों से आपके रिश्ते बनते जा रहे हैं। विदेश में रह रहे आपके दोस्त आपको वहां आने का निमंत्रण दे सकते हैं या फिर काम के सिलसिले में भी आपको वहां बुलाया जा सकता है। इस अवसर का फायदा उठाते हुए अपने रिश्तों को मजबूत बनाएं और साथ ही अपनी सोच के दायरे को बढ़ाएं।
अट्ठाईस दिसंबर, राशि कन्या, रोमांस।
आज आपको चाहिए कि आप विचार करें, क्या आपके आपसी रिश्ते वास्तव में प्रेम व ईमानदारी से परिपूर्ण हैं? आप अपने उन गोपनीय शंकाओं से जूझ रहे हैं जो कि आपके साथी की जानकारी में नहीं हैं। रोजाना की इस जद्दोजहद के बावजूद आप किसी निष्कर्ष पर नहीं पहुंच पाएंगे। आज आप विचार करें कि क्या वास्तव में आप अपने रिश्ते से खुश हैं। यही खुशियां आपके वैवाहिक जीवन में सपनों का आधार होंगी।
अट्ठाईस दिसंबर, राशि कन्या, करियर।
यदि आप बैंक के क्षेत्र में काम करते हैं तो लंबे समय के बाद आज आपको प्रगति का मार्ग मिलेगा। सभी के साथ अच्छे संबंध रखना आपके लिए फायदेमंद होगा। आपको कार्यालय में अपना अच्छा व्यवहार रखना होगा।
अट्ठाईस दिसंबर, राशि कन्या, फाइनेंस।
यह अचल संपत्ति जैसे व्यवसाय को अंतिम रूप देने का समय है। यह उचित समय है जब आप अपनी निवेश की गई संपत्ति को बेच डालें। यदि आप सही खरीदार का चुनाव कर लें तो यह आपके लिए सर्वाधिक लाभ दे सकती है। यदि आपकी नजर किसी भवन, जमीन या फिर किसी संपत्ति पर टिकी है तो आप उसके विक्रेता से संपर्क करें व उसे वह बेचने के लिए प्रेरित कर सकते हैं। आपको इसमें बहुत बड़ी सफलता की गुंजाइश है।
अट्ठाईस दिसंबर, राशि कन्या, हेल्थ।
आज आप महसूस करेंगे कि आपकी दर्द जैसी परेशानी दूर हो जाएगी। आपका खुद का मन व्यायाम करने के लिए करेगा। हो सकता है आप फिर से योग करें। आप महसूस करेंगे कि आपके अंदर कर्म करने की शक्ति बढ़ गई है। वैसे आज आपकी सेहत अच्छी रहेगी, इसलिए आज आप व्यायाम कर सकते हैं।
अट्ठाईस दिसंबर, राशि तुला, ओवरव्यू।
आज नई दोस्ती की नींव रखने का दिन है। आज नए व्यावसायिक व सामाजिक संबंध बनने के प्रबल संकेत हैं। किसी सामाजिक समारोह में आप नए नए लोगों से मिलेंगे, जिससे कई नए संबंध भी स्थापित हो सकते हैं। आज आपको अपना फोन नंबर या ईमेल आईडी बदलने में जरा भी नहीं हिचकना चाहिए।
अट्ठाईस दिसंबर, राशि तुला, रोमांस।
हाल की कुछ परेशानियों से छुटकारा मिलेगा व जीवन में रोमांस का पुनः आगमन होगा। अपनी इच्छाओं के बारे में अपने साथी से खुलकर बात करें। सभी विषयों पर गलतफहमी आज ही दूर करना संबंध के लिए बेहतर है।
अट्ठाईस दिसंबर, राशि तुला, करियर।
आपकी संप्रेषण कला, आत्मविश्वास तथा आकर्षक व्यक्तित्व आज आपको अपने कार्यक्षेत्र में अपनी कुशलता दिखाने में मदद करेंगे। हालांकि आपको अपनी बात मनवाने व अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। परेशानी में आसानी से काम कर पाने की आपकी क्षमता सभी को प्रभावित करेगी।
अट्ठाईस दिसंबर, राशि तुला, फाइनेंस।
आप अपना लेन देन ठीक रखें ताकि बाजार में आपकी साख बनी रहे, विशेषकर उन लोगों के सामने जिनसे आपने बीते समय में ऋण लिए हैं। आप अपने कर्तव्यों को न भूलें। यदि आप एक बार अपना ऋण चुकता कर देते हैं तो आपकी आमदनी में वृद्धि हो जाएगी।
अट्ठाईस दिसंबर, राशि तुला, हेल्थ।
आप अपने स्वास्थ्य की ज्यादा चिंता करते हैं, जिसके कारण आपको लंबे समय में परेशानी हो सकती है। आपकी इच्छाएं आपको किसी बीमारी की तरफ ले जा सकती हैं। आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें और सकारात्मक सोच बढ़ाएं। उन्नति से आपको अच्छा स्वास्थ्य भी मिलेगा।
अट्ठाईस दिसंबर, राशि वृश्चिक, ओवरव्यू।
आपका साहस और तेज सोच आपको और लोगों से बहुत आगे ले जाएगा। आपकी तीव्र बुद्धि और अच्छी संप्रेषण कला लक्ष्य प्राप्ति में आपकी मदद करेगी। अपनी सभी योग्यताओं का उपयोग अपनी व्यक्तिगत और व्यावसायिक सफलता की नींव रखने के लिए करें।
अट्ठाईस दिसंबर, राशि वृश्चिक, रोमांस।
आज आप और आपके पार्टनर के लिए बहुत अच्छा दिन है। अगर आज आप किसी आयोजन में लगे हैं तो आपके पार्टनर आपको एक बहुत अच्छा तोहफा दे सकते हैं। आप इसकी भरपूर तारीफ करेंगे। आज आप एक दूसरे के प्यार को परवान तक ले जाने में सफल होंगे।
अट्ठाईस दिसंबर राशि वृश्चिक करियर।
कंपनी के कर्मचारियों, खासकर सरकारी कर्मचारियों को किसी काम के चलते विदेश जाना पड़ सकता है। ये काम आपके भविष्य के लिए चमत्कार के समान होगा। इससे सुनहरा भविष्य व आर्थिक लाभ दोनों ही आपको मिल पाएंगे। आप में से कुछ को बड़े रोचक व्यक्ति भी मिलेंगे।
अट्ठाईस दिसंबर राशि वृश्चिक फाइनेंस।
हाल ही में आपके दिमाग में कुछ आर्थिक परेशानियां उत्पन्न होंगी, लेकिन आज आपकी सभी समस्याओं का निदान हो जाएगा। यह संकट की घड़ी समय के साथ साथ स्वयं समाप्त हो जाएगी। कुछ घाटे तत्काल पूरे हो जाएंगे तथा कुछ को पूरा करने में अधिक समय लग सकता है। जो भी हो, अब आप स्वयं को आर्थिक रूप से सुरक्षित महसूस करेंगे। आप देख सकते हैं कि आपका आर्थिक भाग्य एक मोड़ लेगा और आपका अच्छा दिन आपके पास होगा। अतः इस आर्थिक बदलाव का लाभ उठाएं।
अट्ठाईस दिसंबर राशि वृश्चिक हेल्थ।
आज आपको वाहन चलाते समय बेहद सावधान रहने की आवश्यकता है। आपके तारे इशारा कर रहे हैं कि आज आपके साथ कोई सड़क दुर्घटना हो सकती है, खासकर जब आप कोई आयातित स्पोर्ट्स कार चला रहे हों। आज आपको ख्याल रखना होगा कि आप कार की स्पीड को थोड़ा कम रखें और सीट बेल्ट को प्रयोग में लाएं। इससे आप छोटे हादसों से बच सकते हैं।
अट्ठाईस दिसंबर राशि धनु ओवरव्यू।
आज आप अपना झुकाव किसी नए काम की ओर महसूस करेंगे। ये रुचि चेस खेलने से लेकर आसमान में उड़ने तक कुछ भी हो सकती है। ये समय अपनी दिनचर्या में बदलाव लाने और कुछ मजे करने का है। आज आपका मन जो भी करने को करे वो काम जरूर करें। इसे करके आपको कोई पछतावा नहीं होगा।
अट्ठाईस दिसंबर राशि धनु रोमांस।
आज आपको रोमांस पार्टनर मिलने की पूरी संभावना है। पिछले दिनों प्यार की खोज में आपको निराशा हाथ लगी, पर आज आशा की किरण फिर से जगी दिखेगी। इस मौके को हाथ से न जाने दें। कुछ समय के लिए रिश्ते बनाने की बजाय कुछ बात आगे बढ़ाने की कोशिश करें।
अट्ठाईस दिसंबर राशि धनु करियर।
कार्यक्षेत्र में आज आप कुशलता का पर्याय बन जाएंगे। आपकी मेहनत व कुशलता के परिणाम उम्मीद से भी अधिक मिलेंगे। अपनी ओर से मेहनत करते रहें, जल्दी ही आपको सकारात्मक परिणाम मिलेंगे। भरोसा रखें, आप सही दिशा में बढ़ रहे हैं।
अट्ठाईस दिसंबर राशि धनु फाइनेंस।
विदेश में रह रहे अपने ग्राहकों से मधुर संबंध बनाने में हालांकि थोड़े पैसे भी खर्च होंगे, लेकिन यह फायदेमंद साबित होगा। नतीजा जल्दी ही सामने होगा।
अट्ठाईस दिसंबर राशि धनु हेल्थ।
योग विशेषज्ञ द्वारा दिए गए बहुमूल्य टिप्स आपके लिए लाभकारी सिद्ध होंगे। ध्यान रहे, आप कुछ समय निकालकर आराम जरूर करें। आराम करते समय आप तनाव को अपने कंधों से निकाल फेंकें और इस समय आप अपने विचारों को भटकने न दें। ऐसा नियमित करने से आपको आराम मिलेगा और ऊर्जा भी बढ़ेगी।
अट्ठाईस दिसंबर, राशि मकर, ओवरव्यू।
आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है, खूब मजे करें। आज आपकी भावनाएं स्थिर रहेंगी और आप बहुत अच्छा महसूस करेंगे। आज आपका आत्मविश्वास आसमान छू रहा है, इसका फायदा उठाएं। अपने आत्मविश्वास और ऊर्जा का अगर आप सही प्रयोग करेंगे तो आप वो अवश्य हासिल कर पाएंगे जो आपने अपने लिए तय किया है।
अट्ठाईस दिसंबर, राशि मकर, रोमांस।
दंपत्ति अपने संबंध में ठहराव महसूस करेंगे। अपने साथी को कार्ड अथवा उपहार दें। आपकी समझबूझ की सराहना होगी। आज आप अपने संबंध को लेकर जितना प्रयास करेंगे उसका प्रभाव उतने लंबे समय तक आपको व आपके साथी को सुख प्रदान करेगा।
अट्ठाईस दिसंबर, राशि मकर, करियर।
अगर आपके माता पिता व्यवसाय करते हैं तो आपको इस व्यवसाय का हिस्सा बनने का न्योता दे सकते हैं, जिससे कि आप असमंजस में रहेंगे। ये निर्णय लेने में आपको समय लगेगा, लेकिन आप चिंता ना करें, क्योंकि आप जो भी निर्णय लेंगे उसके लिए आपको बाद में पछताना नहीं पड़ेगा।
अट्ठाईस दिसंबर, राशि मकर, फाइनेंस।
कोई अभिन्न मित्र या नजदीकी व्यक्ति भी आपसे ऋण मांगने आ सकता है, लेकिन आप इस वक्त कुछ भी देने की स्थिति में नहीं हैं। आपको बहुत बुरा लग सकता है जब आप उसे ऋण देने से मना करते हैं, लेकिन अच्छा यह होगा कि आप उससे स्पष्ट रूप से बता दें ताकि उसके और आपके बीच कोई गलतफहमी न रह जाए। आपको इस प्रकार के ऋण देने से बचना चाहिए।
अट्ठाईस दिसंबर, राशि मकर, हेल्थ।
आज आपको अपनी आंखों को आराम देना होगा, क्योंकि ज्यादा देर तक टीवी या कंप्यूटर पर बैठने से आंखें खराब हो जाती हैं। आज आंख में दर्द हो सकता है, इसलिए तनाव को कम करने की कोशिश करें। कोशिश करें कि आप समय समय पर अपनी आंखों को आराम दें। स्क्रीन पर काम करते समय कुछ देर के लिए आराम लिया करें या फिर जिस स्क्रीन पर आप काम कर रहे हैं उसे बदल दें। अगर आपको लगता है कि आंख की समस्या या संक्रमण बढ़ रहा है तो डॉक्टर की सलाह लें।
अट्ठाईस दिसंबर, राशि कुंभ, ओवरव्यू।
परिवार के साथ कहीं बाहर घूमने जाने से आपके रिश्तों में और मजबूती आएगी। याद रखें कि खुद को तरोताजा महसूस करने के लिए परिवार के साथ समय बिताने से ज्यादा अच्छा कोई विकल्प हो ही नहीं सकता। इन सुनहरे पलों का पूरा आनंद लें और अपने जीवन को जी भर कर जिएं। आप अपनों के साथ समय बिताने के लिए उनके साथ किसी छोटी सी यात्रा पर भी जा सकते हैं।
अट्ठाईस दिसंबर, राशि कुंभ, रोमांस।
आज आप अपने विपरीत लिंग के व्यक्ति को अपनी ओर आकर्षित कर सकते हैं। आप पाएंगे कि सामने से गुजरने वाले किसी सुंदर व्यक्ति की ओर आप भी आज आकर्षित हो रहे हैं। आज आप आजाद रहना चाहते हैं। अपने दोस्तों के साथ घूमने जाएं और सामाजिक कार्यों में शामिल होएं। आपका स्वभाव आपके लिए अच्छा मौका लाएगा।
अट्ठाईस दिसंबर राशि कुंभ करियर।
आज आप अपने काम को या कार्यक्षेत्र को बदलने की बात सोच सकते हैं। यदि आप वर्तमान काम को छोड़ते हैं तो ये याद रखिए कि इस दौरान रिश्तों में किसी किस्म की खटास जैसी स्थिति उत्पन्न न हो। यदि आप अपने संबंधों को अच्छे से बनाए रखेंगे तब संभव है कि आगे भी आपको इसका फायदा होगा।
अट्ठाईस दिसंबर राशि कुंभ फाइनेंस।
जमीन जायदाद के मामले में उनके कागजातों को सावधानी पूर्वक अध्ययन करें, क्योंकि मामूली त्रुटियां भी किसी बड़े झंझट का कारण बन सकती हैं। आप जोखिम भरे जमीन जायदाद के मामले में कदम रख रहे हैं। आपसे जमीन के कागजातों को पढ़ने में कोई भूल भी हो सकती है, अतः विशेष रूप से सावधान रहने की आवश्यकता है। सभी कागजातों को भली भांति जांच परख लें। जरा सी भूल चूक से आपको बड़ा नुकसान हो सकता है।
अट्ठाईस दिसंबर राशि कुंभ हेल्थ।
ध्यान रहे, जोखिम उठाकर आप अपने घर से ज्यादा दूर ना निकल जाएं, क्योंकि सड़कों की हालत ज्यादा अच्छी नहीं होगी। घर के आसपास की सड़कें ज्यादा बारिश होने से या फिर सड़क निर्माण की वजह से खराब हो सकती हैं, जिसकी वजह से आप लंबे समय तक ट्रैफिक में फंस सकते हैं। आपको यही सलाह दी जाती है कि जोखिम उठाकर घर से ज्यादा दूर ना जाएं।
अट्ठाईस दिसंबर राशि मीन ओवरव्यू।
घर पर कुछ समय से चल रही समस्याओं का अंत हो जाएगा। शांति बनाए रखने के प्रयास अब रंग लाएंगे। घर पर बदलते इस शांतिपूर्ण माहौल के लिए आपको ईश्वर का धन्यवाद करना चाहिए। अपने रिश्तों को और मजबूत बनाने के लिए आपको अपने घर वालों के साथ कहीं बाहर घूमने का कार्यक्रम बनाना चाहिए। इसका असर आपके रिश्तों पर भी साफ दिखाई देगा।
अट्ठाईस दिसंबर राशि मीन रोमांस।
आज रोमांस में जोखिम उठाने का दिन है। आप अपने रोमांटिक संबंधों में काफी सोच विचार कर कदम उठाते हैं, किंतु आज अपने दिल की बात सुनकर काम करें। यदि आप किसी की ओर आकर्षित हैं तो बताने का ये सही समय है।
अट्ठाईस दिसंबर राशि मीन करियर।
अगर आप एक कलाकार या हस्तशिल्पी हैं तो आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। आज आप पाएंगे कि आपकी कलात्मकता अपनी चरम सीमा पर है, इसलिए आज आप बहुत बढ़िया विचारों को जन्म देंगे। अगर आप किसी संस्थान में काम करते हैं तो आपके उच्चाधिकारी किसी प्रोजेक्ट के लिए आपकी सराहना करेंगे। इसके लिए आपको बोनस या फिर प्रमोशन भी मिल सकता है।
अट्ठाईस दिसंबर राशि मीन फाइनेंस।
यदि आपका कामकाज विदेशी बाजार से किसी तरह जुड़ा हुआ है तो यह आज बड़े फायदे देगा। थोड़ा और प्रयत्न करें ताकि मुनाफे के और भी रास्ते खुल जाएं। आज आपका दिन है, छा जाइए।
अट्ठाईस दिसंबर राशि मीन हेल्थ।
आज आपको त्वचा से संबंधित बीमारी हो सकती है, खासकर अगर आपकी त्वचा तैलीय है।
सूर्य में ज्यादा समय व्यतीत ना करें। त्वचा साफ रखें और ज्यादा पानी पिएं, फिर आपकी त्वचा चमकने लगेगी।